नए साल की शुरुआत में करें ये बारह उपाय, पूरे वर्ष मिलेगी बरकत ही बरकत। जल्द ही साल 2024 की शुरुआत होने वाली है। हर कोई चाहता है कि आने वाला साल उनके जीवन में सुख समृद्धि लेकर आए। अगर आप भी नए साल में खूब धन कमाने की ख्वाहिश रखते हैं तो आपको नए साल के पहले दिन ही कुछ खास काम कर लेने चाहिए। Jyotishshastra के अनुसार साल के पहले दिन ये काम कर लेने से साल भर माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। नए साल के पहले ही दिन ये उपाय कर लेने से व्यक्ति को जीवन में कभी भी धन संबंधी समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ता है। नंबर एक, अगर आप लंबे समय से किसी तरह की आर्थिक तंगी से परेशान हैं तो नए साल के पहले दिन ये उपाय जरूर करें। पहली january के दिन सुबह स्नान के बाद स्वच्छ कपड़े पहने और माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु का ध्यान करें। उनकी विधिवत पूजा अर्चना करें। पूजा के दौरान माता लक्ष्मी को एकाक्षी नारियल चढ़ाएं। पूजा समाप्त होने के बाद इस नारियल को लाल रंग के कपड़े में बांधकर इसे अपनी तिजोरी में रख दें। माना जाता है कि इस उपाय को करने से आर्थिक परेशानी दूर हो जाती है। नंबर दो, बेलपत्र का पौधा बरकत देता है। जिन घरों में बेलपत्र का पेड़ होता है वहां शिव जी का वास होता है, धनलक्ष्मी का आशीर्वाद बना रहता है। ऐसे में साल 2024 के पहले दिन घर में बेलपत्र का पेड़ उत्तर दिशा में लगाएं। इससे घर में कभी भी बुरी शक्तियों का प्रवेश नहीं होगा। नंबर तीन, नौकरी पेशा लोगों के लिए केसर का तिलक लगाना बहुत शुभ माना जाता है। नए साल के पहले दिन स्नान करने के बाद माथे और नाभि पर केसर का तिलक लगाएं। इससे यह सुनिश्चित होता है कि आपके करियर में कोई बाधा नहीं आएगी। नंबर चार, हिंदू धर्म में सूर्य देव को अर्घ्य देना सबसे शुभ माना जाता है, इसलिए साल के पहले दिन से ही सूर्य को अर्घ्य देना शुरू कर दें। ऐसा करने से साल भर घर में खुशियां आएंगी और मान सम्मान में भी वृद्धि होगी। आर्थिक रूप से सभी परेशानियां दूर हो जाएंगी। सूर्य देव की कृपा के साथ साथ माता लक्ष्मी की कृपा भी प्राप्त होगी। नंबर पाँच, तांबे के लोटे में पानी भरें और उसमें थोड़ा सा केसर भी डाल दें। इसके बाद ये पानी शिवलिंग पर चढ़ाएं। जल चढ़ाते समय ओम महादेवाय नमः मंत्र का जाप करें। इससे घर में सुख समृद्धि बनी रहेगी और सारी नकारात्मक ऊर्जा भी समाप्त हो जाएगी। नंबर छः, अगर आपके पास धन नहीं टिकता है या फिर पैसे आते ही खर्च हो जाते हैं तो नए साल के पहले दिन पूरी श्रद्धा के साथ माता लक्ष्मी जी की पूजा करें। उन्हें एक मुट्ठी साबुत चावल अर्पित करें। पूजा करने के बाद इन चावलों को एक लाल रंग के कपड़े में बांधकर तिजोरी में रख दें। इसमें से थोड़े से चावल निकालकर अपने पर्स में भी रख लें। नए साल के पहले दिन इस उपाय को करने से हर तरह की आर्थिक तंगी दूर होती है। नंबर सात, नए साल की शुरुआत में तुलसी का पौधा घर जरूर लगाएं और रोजाना इसकी पूजा करें। ऐसा करने से घर परिवार में सब मंगलमय होगा और सुख समृद्धि के साथ साथ धन में भी बरकत होती है। साथ ही शाम के समय तुलसी के पौधे के पास दीपक भी जलाना चाहिए, इससे घर की शुद्धि होती है।
नंबर आठ, वास्तुशास्त्र के अनुसार साफ सफाई करने से घर में शुभता का संचार होता है, तो नए साल में साफ सफाई पर विशेष ध्यान दें। खासतौर पर घर के मुख्य द्वार को साफ रखें, जहां से घर में माता लक्ष्मी का प्रवेश होता है। घर के मुख्य द्वार पर स्वास्तिक चिन्ह बनाएं। नंबर नौ, नए साल से पहले घर के पूजा घर की सफाई भी जरूर करें और टूटी फूटी मूर्तियों को हटा दें। साल के पहले दिन भगवान गणेश के मंदिर में जाएं। गणेश जी को लड्डुओं का भोग लगाने के बाद प्रसाद को गरीबों में बांट दें। नंबर दस, नए साल के पहले दिन या कुछ शुरुआत दिनों में दक्षिणावर्ती शंख, एकाक्षी नारियल, पीतल का हाथी घर में स्थापित करें। इसकी स्थापना कार्यस्थल पर भी कर सकते हैं। इनके शुभ प्रभाव से नौकरी व्यापार में अच्छा मुनाफा मिलेगा, उन्नति के बीच बाधाएं नहीं आएंगी और ग्रह दोष खत्म होंगे। नंबर ग्यारह, अच्छी नौकरी पाने और प्रमोशन के लिए नए साल की शुरुआत में रोजाना इकतीस बार गायत्री मंत्र का जाप करें। इससे आपको मानसिक शांति तो मिलेगी ही, साथ ही कैरियर में भी अच्छी ग्रोथ देखने को मिलेगी। नंबर बारह, नए साल के पहले दिन पवन सुत हनुमान जी की पूजा का विशेष महत्व है। इस दिन बजरंग बली की पूजा करने के बाद चोला चढ़ाएं। ज्योतिष के अनुसार साल में कम से कम दो बार चोला जरूर चढ़ाना चाहिए। ऐसा करने से हनुमान जी प्रसन्न होते हैं। दोस्तों, आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो और उपयोगी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें और आगे भी ऐसे ही बेहतरीन वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।